हम आज बनारस के बजरडीहा क्षेत्र में आए हैं। यहाँ पे साड़ी की बुनाई की काम होती है। काफ़ी लोकप्रिय है बनारसी साड़ी के बारे में। तो हम ऐसे एक साड़ी की बुनाई के कारखाने में आए हैं। तो हम जानकारी लेंगे कि वो कितने साल से कर रहे हैं और उनको व्यापार करने में क्या समस्या आती है वो बताएँगे हमारे भाई। आपको कितने साल से ये काम कर रहे हैं?
ये लगभग तो कल लगभग तीस साल से काम हो रहा हमारा ये।
तीस साल। तो आपका व्यापार कैसा चल रहा है?
व्यापार तो इस समय तो बहुत ज़्यादा ख़राब है बहुत ज़्यादा।
ख़राब है। तो क्या दिक्कतें आती हैं?
दिक्कत ये है कि ये सब माल बिक नहीं रहा है इस समय कायदे से और उसके लिए ज़्यादा दिक्कत हो रहा है हम लोग को काम करने में।
देखा जाए तो बनारसी साड़ी काफ़ी फ़ेमस है ऑल इंडिया में।
ज़्यादा फ़ेमस हाँ पूरे ऑल इंडिया।
काफ़ी दूर दूर से यहाँ पे आते हैं लेने के लिए।
लेकिन उस तरह के यहाँ पर काम नहीं हो रहा है अब। पहले तो सर दस साल पहले तो बहुत बढ़िया काम चल रहा था उसके बाद जो डाउन हुआ तो अभी तो डाउन चल रहा है ये।
तो आपने कोई
समझ लीजिए इस समय तो दो सौ रुपया काम करना ही मुश्किल हो जा रहा है ऐसी हालत है इस समय।
तो जितने भी साड़ी बुनाई के कारखाने हैं तो उन लोगों ने कभी सरकार से मांग नहीं किया कि हमारा कुछ व्यापार के बारे में कुछ आगे बढ़ाइए?
मांग तो करते हैं लेकिन कोई सुनवाई नहीं होता है नहीं होता है।
सुनवाई नहीं होता है। हमारे चैनल के माध्यम से सरकार को ये मैसेज जाना चाहिए कि हर आदमी को जीने खाने का हक है। तो जो भी भाई बनारस के अंदर साड़ी का बुनाई का काम करते हैं, उनको भी आज़ादी रहे, उनका व्यापार चले, उनका जो साड़, साड़ी बनता है ऑल इंडिया में उनका व्यापार चले, बिज़नेस चले, जब जब भी तो ये ज़िंदगी जी पाएँगे। अगर उनका जो मेहनत है, उनको मेहनत का फल ही नहीं मिलेगा तो आगे की ज़िंदगी लोग कैसे जिएँगे। तो भारत सरकार से भी ये मांग करता हूँ कि बनारस में जो साड़ी की बुनाई की जितने भी कारखाना है उधर भी ध्यान दे और जो जो कारीगर हैं जो ये काम करते हैं उनका व्यापार आगे बढ़ाने के लिए कुछ प्रयास किया जाए। तो और क्या बोलना चाहते हैं आप सरकार से?
बोलना चाहते हैं सरकार हम लोगों पर ध्यान दे इसको जो तो कारोबार और आगे बढ़ाने की कोशिश करे इसमें जो तो हम लोग को थोड़ा सी तब आगे बनेगा थोड़ा।
हाँ। आपका क्या नाम था?
मेरा नाम मोहम्मद नसीम बजरडीहा।
बहुत बहुत धन्यवाद। आज हम आए हैं बनारस के बजरडीहा एरिया में। यहाँ पे बनारसी साड़ी का बुनकर कारखाना है जहाँ पे बनारसी साड़ी बनता है। पूरे बनारस में साड़ी का काम होता है और यहाँ से साड़ी बन बन के ऑल इंडिया जाता है। बनारसी साड़ी का नाम काफ़ी फ़ेमस है। हर लोग बनारसी साड़ी पसंद करते हैं। विदेशों में भी बनारसी साड़ी यहाँ से सप्लाई होता है। तो जो भाई बनारसी साड़ी बनाते हैं, जो बुनते हैं, हम आज उनके पास आए हैं। उनको ये साड़ी बनाने में या व्यापार करने में क्या समस्या आता है, उनका व्यापार चल रहा है कि नहीं, क्या दिक्कतें हैं, मैं उनसे जानकारी लूँगा। बताइए आप कितने साल से कर रहे हैं बनारसी साड़ी के काम में?
पहले तो आपके चैनल का मैं स्वागत करता हूँ कि मेरे यहाँ आए, मेरी आवाज़ बुनकर के उठाने के लिए बहुत बहुत आपका धन्यवाद।
हम लोग तो बचपन से करे चले आ रहे हैं हमारे दादा परदादाओं ने जो है बुनकर का काम किया है और उन्हीं से सीखा है, उन्हीं से बनाया है, उन्हीं से जो है देखा गया है। और बुनकर की समस्या तो पहले से बहुत दयनीय स्थिति हो गई। दयनीय स्थिति हो गई कि जो है कारोबार पहले जैसा था वो आज नहीं है। आज वो पोजीशन नहीं है।
अभी कम हो गया है।
कम हो गया है अगर जिससे कि अब हम लोग मेहनत जितना करते हैं उतनी मजदूरी नहीं मिल पाती। बिजली का रेट अधिक बढ़ गया, खर्चा अधिक बढ़ गया, महँगाई अधिक बढ़ गया, लेकिन कारगर की जो मजदूरी है वो मजदूरी नहीं बढ़ पाई जो मिलना चाहिए।
वो तो मिलना चाहिए हर आदमी का जो मजदूरी नहीं मिलेगा तो फिर काम करके फ़ायदा क्या है।
जी। हाँ तो अब इसी में बुनकर बेचारे करे तो क्या करे, उनके अलावा और किसी चीज़ की उनके पल्ले जानकारी नहीं है। उसके अलावा या कोई चीज़ काम करना चाह रहे हैं तो उनके पल्ले को उतना पूंजी नहीं है, उतना पैसा नहीं है। इसीलिए कि जो है तो बुनकर बेचारे जो है अपनी दुबरी की कहानी बता बता के लोगों को अपना जी खा रहे हैं।
तो सरकार से अपनी समस्या की मांग नहीं रखें।
सरकार से मांग तो तमाम रखा गया, सरकार क्या सुन रही है? सरकार कोई भी बुनकर के लिए कोई आवाज़ कोई उठा रहा है? या मोदी सरकार हो चाहे कोई सरकार आई हो।
कट करिए। करिए। तो क्या दिक्कतें आ रही है वो सरकार से बताइए, सरकार हमारे चैनल को बताइए, हम सरकार तक भेजेंगे अपना।
सरकार एक नियम बनाए, एक बुनकर के जो है एक मार्केट बनाए। मार्केट से पहली बात कि एकदम ख़त्म कर दी है इन लोगों ने, कोई मार्केट नहीं बना पाए। और जो व्यापारी हैं, व्यापारी के यहाँ आदमी माल भी बेचता है तो वो कहते हैं मेरे भाई मेरे पैसा नहीं आ रहा है। इसी तरीके के कारगर को बहला फुसला के काम कर रहे हैं इन लोगों ने। तो एक मार्केट ऐसी बन जाए कि जो है कि कोई भी आदमी अपना भी अपना मिक्सचर बना करके जो है मार्केट में कम से कम दो भजा ले वो। अब एक गिरस्ता के भरोसे अगर रहेगा इंसान तो वो परेशान हमेशा रहेगा, उसको आगे से नहीं मिलेगा, उसको पल्ले उसके सब संगे कम से कम सौ डेढ़ सौ कर जो है तो मजदूर रहेंगे, वो जो है तो सब सारे परेशान रहेंगे। तो ऐसा स्कीम बुनकर को अगर जो है तो गवर्नमेंट अगर दे दे या कोई एक मार्केट बना दे कि यहाँ पे आपकी साड़ी बिकेगी, तो उससे बहुत से लाभ मिल जाएगा बुनकर को और मजदूरों को।
2024 का चुनाव भी आने वाला है तो उसमें आप मांग करिए, आपके एरिया के जो नेता है, जो जिनको टिकट मिलेगा वो खड़ा होंगे, आप उनको वोट देंगे, तो उनसे अपने जो समस्या है बताइए कि हमारी मांग को पूरा किया जाए, जीने का हक हमको भी है।
नहीं नहीं, बिल्कुल हम लोग बिल्कुल कहेंगे और बिल्कुल हम लोग आवाज़ भी उठा रहे हैं। अब इसी जो है तो लोग बता रहे हैं कि भाई पैंतालीस दिन में क्या पैसा वगैरह है, इन लोगों का आना है। बताइए रोज़ा का दिन है, बेचारे जितने बुनकर बेचारे परेशान हैं, उनको मजदूरी नहीं मिल पा रही। इतना बड़ा त्यौहार है, पूरे वर्ल्ड का त्यौहार ये है, और इसमें जो है इस तरीके का भावना चल रहा है।
और खाली सरकार क्या कर रही है? सरकार बस खाली हम लोग तो देखा जा रहा है, हम लोग गरीब तबके के आदमी हैं और हिंदू मुस्लिम के अलावा उनको पल्ले कोई चीज़ नहीं है कि कोई कारोबार पर ध्यान दे दे या जो ही कोई गरीब के ऊपर ध्यान दे दे या तो फिर बहुत पैसे वाले के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान लोग देते हैं।
हम्म। तो आम आदमी कहाँ जाएगा अगर सरकार यहाँ पे मोदी सरकार है या उत्तर प्रदेश में योगी सरकार है, आम आदमी के ऊपर नहीं ध्यान देंगे तो वो जिएगा कैसा? उनका बिजनेस छोटी मोटी जो व्यापार है वो उनको अगर आगे नहीं बढ़ाएंगे तो आम आदमी कैसा जिएगा? उनको भी तो जीने का हक है। इस धरती पे जो भी जन्म लिया है उनका रोजी रोटी कमाने का अधिकार है और सरकार को देना भी पड़ेगा। ऐसा नहीं है किसी को इतना तरस सरकार नहीं कर सकते कि वो ज़िंदगी न जिए। हर तरह से उनका जो रोजी रोटी है, व्यापार है, उनको आगे बढ़ाना ही सरकार का काम होता है। यहाँ के नेता से आप मांग करिए कि हमारी समस्या सरकार तक पहुँचाए।
बिल बिल्कुल बिल्कुल मांग करेंगे। जो भी अगर जो भी अगर नेता अगर खड़ा होता है, वो अगर आएगा हम लोग को बुनकर इलाके में तो पहली आवाज़ हम लोग यही उठाएंगे कि हम लोग को रोज़गार दें और हम लोग को अच्छी खासी जो है तो कोई मार्केट अच्छी बनाए बनाए के जो तो कोशिश करें। और जो मजदूरी नहीं मिल पा रही है, बिजली का रेट इस कदर बढ़ गया। बताइए, पहले बिजली का यही एक जो है दो किलो वाट के कनेक्शन पर वो चार सौ इकसठ रुपया हम लोग दिया जा रहा था। आज जो है एक तो बिजली विभाग वाले खूब प्रताड़ित किए हैं, प्रताड़ित करने के बाद वो नतीजा एन एस पी जो आया वो रेट, तो एक मशीन पर चार सौ तीस रुपया आया। बताइए, तीन गुना चार गुना बढ़ गया।
आपका व्यापार नहीं बढ़ा, वो बिजली के बिल बढ़ा दिए, कहाँ से भरेगा कोई?
बिजली के रेट मतलब चार गुना बढ़ गया।
आदमी का कमाई भी तो बढ़ना चाहिए, इस चीज़ पे भी विशेष ध्यान देना चाहिए।
तो इसलिए यही में हम लोग को बताइए, अब बिजली के बिल दिया जाए कि हम लोग जो है तो महंगाई से ऊ जूझा जाए कि क्या अपने बाल बच्चे की पेट चलाया जाए, क्या चलाया जाए। हम लोग तो बहुत तरसते हैं, पूरी बुनकर तरसते हैं, हमें नहीं पूरे समाज का पूरा बुनकर तरसते हैं कि जैसा हालात जैसी पोजीशन ये हो गई। हमें तो ये समझ में आ रहा था कि कुछ ज़माने में ऐसा नहीं हुआ था। बेचारे कुछ बुनकर तो बाहर जा कर के गारा मट्टी का काम कर रहे हैं, कुछ बुनकर के बेचारे के जो सऊद जो है वो लाचार हैं, मजबूर हैं, तो कहीं कोई दुकान पर जाके काम कर रहा है, यही कर रहा है। मशीनें खड़ी है जो तो कारोबार नहीं है, पैसा नहीं है।
मोदी सरकार से ये गुजारिश है, जो पुरखों से चला आ रहा है साड़ी की बुनाई की काम, उसको इसी तरह से चलने दिया जाए, किसी तरह से बंद न किया जाए। नहीं तो आम आदमी कहाँ जाएगा, क्या करेगा, उनको ज़िंदगी जीना बहुत मुश्किल है। और जो भी है हमारे।